Dear student, we have to discuss about education for sustainable development. हम Education for Sustainable Development की बात कर रहे हैं और उसके अंदर ईसीई के रोल की बात कर रहे हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। हम इसके अंदर बहुत सी बातें कर चुके हुए हैं। इस वक्त जो हमारा नेक्स्ट सेवन पॉइंट है जिसके ऊपर हम डिस्कस करना चाह रहे हैं वो है हमारे बिलोंगिंगनेस। देखें, जब हम मदर की बात करते हैं, डैड की बात करते हैं, तो हमारी एक बिलोंगिंगनेस डेवलप हो जाती है। हम मॉम की बात करते हैं, मदर की बात करते हैं, तो ये लफ्ज़ आते ही हमारे अंदर एक बिलोंगिंगनेस है। आपके अंदर एक सोच पैदा होती है, आपके अंदर एक इमोशंस आते हैं, आपके अंदर एक फीलिंग्स डेवलप होती हैं। चाहे हम सन डॉटर की बात कर रहे हों, चाहे हम डैड की बात कर रहे हों, मॉम की बात कर रहे हों, गर्लफ्रेंड की बात कर रहे हों, बॉयफ्रेंड की बात कर रहे हों, हस्बैंड और वाइफ की बात कर रहे हों, देखिए हर लफ्ज़ के साथ हमारी एक बिलोंगिंगनेस है। जब हम डैड की बात करेंगे तो हमारे अंदर एक एहतराम का रिश्ता नज़र आएगा, हमारे अंदर फ़ौरन एक बिलोंगिंगनेस डेवलप होगी और वो बिलोंगिंगनेस हमारे पास क्या होगी? एहतराम की। जब हम मॉम की बात करेंगे तो फौरी तौर पर हमारे पास एक शफ़क़त भरा लहजा हमारे सामने आएगा, वो हमारी एक बिलोंगिंगनेस है। देखिए, मैं आपके सामने वालदा की बात कर रहा हूँ, वालदा आपकी मौजूद नहीं है, लेकिन आपकी एक बिलोंगिंगनेस की वजह से आपके अंदर एक फीलिंग्स डेवलप हो जाती हैं। मैं आपके अंदर सन या डॉटर की बात करता हूँ तो अभी सन आपके सामने नहीं है, डॉटर सामने नहीं है, लेकिन आपकी बिलोंगिंगनेस की वजह से आपकी एक फीलिंग्स डेवलप होती हैं बिकॉज ऑफ द बिलोंगिंगनेस। उस लफ्ज़ के अंदर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है। ये आपको समझाने का मकसद इसको कहने का ये है कि जब हम चीज़ों के साथ एक हमारी फीलिंग्स डेवलप हो जाती है, एक हमारी belongingness, sense of belongingness develop हो जाती है, तो उसको डिटैच करना बहुत मुश्किल है। अब देखें, ये दो चीज़ें, दो किस्म की चीज़ें हैं। एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस है जो नेचुरल है।
वालदा से प्यार आपका नेचुरल है, बाय नेचर हमारे अंदर डाला हुआ है, और वालिद के अंदर, वालिद के साथ आपका प्यार बाय नेचर है। बिल्कुल इसी तरीके से सन या डॉटर का जो आपके साथ बिलोंगिंगनेस या मोहब्बत है या प्यार है, ये एक नेचुरल फिनोमेना है। अब देखें, एकदम आपके अंदर फीलिंग्स डेवलप होती हैं, और वो फीलिंग्स क्यों डेवलप होती हैं? वो बिलोंगिंगनेस की वजह से होती हैं। अब इसके साथ एक और फिनोमेना भी है, और वो फिनोमेना ये है कि हम अगर आपकी चीज़ों के साथ, वो चीज़ें जिनसे हम हमारे ऑब्जेक्टिव रिलेटेड हैं, हमारे गोल्स ऑब्जेक्टिव रिलेटेड हैं, अगर उनके साथ आपकी बिलोंगिंगनेस ऐड कर दी जाए तो हम वैसे ही रिज़ल्ट ले सकते हैं जैसे रिज़ल्ट आपके नेचुरल फिनोमेना में है। देखें, नेचुरल फिनोमेना में क्या है कि आपके वालिद या वालदा को कोई बुरा भला कहे तो आपको एकदम गुस्सा आएगा, आप अनकंफर्टेबल फील करेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से अगर मेरे स्कूल के बारे में, मेरे इदारे के बारे में, मेरे टीचर्स के बारे में, मेरे इन्वायरमेंट के बारे में, मेरे मुल्क के बारे में, यहाँ पर अगर कोई चीज़, कोई भी शख्स गलत बात करे और मेरे अंदर वैसी ही feelings belongingness, sense of belongingness की वजह से डेवलप हो जाए, तो इसका मतलब है कि इसको हम क्रिएट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ, जहाँ पे हम नेचर की बात करते हैं, जहाँ हम इन्वायरमेंट की बात करते हैं। अगर हम नेचर और इन्वायरमेंट के साथ ऐसी सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस पैदा करने में कामयाब हो जाएं, तो इसका मतलब है कि हमारे ऑब्जेक्टिव जो हैं वो अचीव हो सकते हैं। जैसे हमने रिसाइकलिंग के अंदर आपने देखा कि हमने रिसाइकलिंग के अंदर गार्बेज जो था, यानी एक प्लास्टिक की बोतल जो थी जो ज़ाया हो चुकी थी, हमने उसको कन्वर्ट कर दिया किसी चीज़ के अंदर और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर इफ़ेक्टिव बना दिया। इसी तरीके से अगर हम सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस अगर हमारे पास हो जाए और सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस के अंदर हमारा जो इन्वायरमेंट है, हम उस इन्वायरमेंट के अंदर पोल्यूशन सोच लेंगे हमने पोल्यूशन नहीं करनी, तो हमारे जहन में ऑटोमेटिकली क्रिएटिविटी के ज़रिए सोच डेवलप हो जाएगी कि इस चीज़ को मैं कैसे ट्रांसफॉर्म कर दूं।
अब देखें, एक आम सी बात है कि एक प्लास्टिक की बोतल है, मैं अगर उसको काट दूं, काटने के बाद वो एक छोटा सा कप बन जाए, कप की शक्ल अख्तियार कर जाए, और वो कप जो है वो अपने पेट के लिए, यानी अगर मैंने घर में रखा हुआ है, कुत्ता रखा हुआ है, या मैंने बिल्ली रखी हुई है, या कोई भी पेट है मेरे पास है, मैं उसके लिए वो जो प्लास्टिक की बॉटल थी जिसको मैंने काटा और काटने के बाद उसको कप की शक्ल दे दी, और वो कप की शक्ल जो है वो मेरी एक यूज़फुल हो गया मुझे अपने पेट के लिए पानी पिलाने के लिए या उसको फूड प्रोवाइड करने के लिए। तो अब क्या हुआ, ट्रांसफॉर्मिंग हो गई। एक प्लास्टिक की बोतल जो है वो क्या हुआ, वो एक प्लास्टिक की बोतल ट्रांसफॉर्म हुई और एक नई शक्ल अख्तियार कर गई। और नई शक्ल अख्तियार की काज क्या बनी, वो हमारी sense of belongingness. Sense of belongingness से हम क्रिएटिविटी की तरफ आते हैं। जब हम क्रिएटिविटी की तरफ आते हैं तो फिर हम आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं। मैं उसके एक एग्जांपल देना चाहता हूँ। एक सोच है, आपने एक बॉटल ली, यूज़ किया, चाहे उसके अंदर पानी था या उसके अंदर कोई मशरूब था, जो भी व्हाट्सएवर उसके अंदर था, आपने उसको यूज़ किया और यूज़ करने के बाद उसको फेंक दिया। ये भी एक सोच है। एक सोच ये है कि आपने उसको यूज़ किया, यूज़ करने के बाद उसके ऊपर सोचना शुरू किया कि यार इसको मैं कैसे ट्रांसफॉर्म कर सकता हूँ। अब आपने जब ये सोचना शुरू किया कि मैं कैसे ट्रांसफॉर्म कर सकता हूँ, तो अब आपने उसको ट्रांसफॉर्म करने के लिए मुख्तलिफ़ तरीके सोचे। जिस तरह के फिर हमने बॉटल की एग्जांपल दी कि आपने उसको काटा, कट करने के बाद उसको छोटे से कप की शक्ल अख्तियार कर दी और वो कप जो है वो आप अपने पेट के फूड के लिए आपने बना लिया। तो ये बुनियादी तौर पर ये सोच है जो हमारे ECE में डेवलप होनी है, और ये सोच है जिस सोच से जो सस्टेनेबल सोसाइटी हम चाह रहे हैं वो सस्टेनेबल सोसाइटी डेवलप।